Today we learn about reproduction. आज हम लोग reproduction in organism परहेंगे. Reproduction in organism. All organism produce same type of young one. Production of same type of young one is called reproduction. Reproduction is the living process. एक जनन करना एक सजीव के लक्षन है. प्रतेएक जीवधारी अपने जाद के अस्थित्व को बंचाए रखने के लिए अपनी संख्या को बरतमान रखने के लिए अपने जैसी शंताने उत्पर्न करता है. और अपने जैसी शंताने उत्पर्न करना ही जनन का लाता है. अब यह reproduction हर organism का क्यों अगर नहीं करता तो यहां nature में उसकी संख्या मेंटें नहीं होती. To maintain their number in the nature, all organism produce same type of young one. And production of same type of young one is called reproduction. Reproduction is the living procedure that occurs in all every living beings. यह जनन करना, reproduction करना प्रतेक सजीव के एक लक्षन है. यह जो life procedure आप परहें हैं, वो सब में reproduction जरूर है, यह life procedure में आता है. अब क्योंकि अगर न करते क्योंकि हर organism का अपना एक life span है, जीवनकाल है, हर organism का अपना life span है. यह life span जितना वो जीए उतने ही तक जिंदगी उसकी है, जीएगा. सब के life किसी का कुछ महीनों हैं, कुछ हपतों हैं, कुछ बरसों हैं. अब जेसे तर्टवाईज का है, कश्विय का जीवनकाल है, वह सबसे जादा 150 वर्स होता है. कुछ मक्षियां हैं, जिनका हपतों में ही जरनकाल होता है, हपतों में ही जर्म लेती हैं, यंग होती हैं, मर जाती हैं. इस पकाल से जो नेचूरल देथ होती हैं, यंग लेना, जन्म लेना, जवान होना, बिर्ध होना, खतम हो जाना, उनके पूरे लाइफ इश्वान होते हैं, तो एक दिन खतम हो जाएंगे. Everything here is the mortal, सभी लोग mortal हैं, कहीं कहीं खतम हो जाना है, नश्वर हो हैं, तो फिर कैसे रहेंगे हम लोग, हमारी यात मेंटेन कैसे रहेगी, यही एक प्रोसेस है, जो continuity बनाए रखता है, living की continuity बनाए रखने वाला प्रोसेस एक reproduction है, तो इसी लिए प्रते एक organism, living, कोई living है, प्र और reproduction करके अपने जाद के वो अपनी संख्या को नेचर में मेंटेन रखने की कोशिश करता है, हर organism की एक natural death होती है, को हाँ कुछ ऐसे organism हैं, जिनकी natural death नहीं होती, वह जो हैं, जैसे बाइकरो organism हैं, जैसे यूनिशलर organism हैं, उनकी natural death नहीं होती, इस death और natural death में क्या संबन नह देखा जाए, natural death होती है, कि आदमी अपनी लाइफ इश्वान पूरी करके जाए, जीव अपनी लाइफ इश्वान पूरी करके जाए, लेकिन किसी की natural death क्यों नहीं होती, क्योंकि जैकि अभी amoeba है, परामीशियम है, यूग लीना है, इसकी यूनिशलर organism हैं, तो क्या करते हैं, कि अभी यंग हुए है, तो reproduction करके cell division कर लेते हैं, माल लीजे एक amoeba है, एक amoeba cell है, यह cell divide हो जाएगी, एक से दो daughter amoeba बन जाएगे, यह हो जाएगे daughter amoeba, जो कहेंगे daughter amoeba, daughter amoeba, अब देखिये, amoeba दो हो गए, तो चूंकि अब इनकी natural death कैसे होगी, फिर यह यंग ह लेंगे, तो चूंकि इनकी number, इनकी natural death नहीं होती, death तो सब की होनी है, इसका जन्म होना है, उसको मरना है, चूंकि यह खतम न हो जाए, हमारे अस्तित्तों खतम न हो जाए, इसके लिए प्रतेक और इनिम reproduction करता है, और reproduction क्या है, production आप same type of young man is called reproduction, तो कैसे करता है, reproduction की process आप types of reproduction, types of reproduction, कैसे करता है, types of reproduction, कैसे करेगा है reproduction, पर यह रिपोड़क्षन के तरीके हैं जो सका करते है, asexual reproduction, asexual reproduction करता है, अज़ दूसरा तरीका है, sexual reproduction, दो तरह कर भी प्रड़क्शन होते हैं, sexual reproduction, तो दो तरह से आगे हुँआ, अपने नउबर को उसक भड हाता है, रहता है, वर मेंटेन करता है, वह है एक है, यह sexual, दूसरा sexual है, यह sexual reproduction क्या होता ह। युह sexual दनों को देखा जाया लग-लग, पहले हम study करते हैं, यह sexual reproduction, यह sexual reproduction यूनि-parental reproduction है, uniparental, अब यह sexual reproduction को देखे, uniparental reproduction है, uniparental reproduction का लाता है, यह sexual reproduction, यह देखे, uniparental, एक parent जहां लगे, इसमें नहीं कि एक species के दो organism हो, तो reproduction होगा, यह uniparental है, यह एक ही आर्गनी में अपने जैशी प्रजनी डेवलप कर सकता है, तो इनको uniparental करते हैं, यह sexual reproduction, इसमें नहीं कि मेल है, फिमेल है, इससे मतलब नहीं है, यह बहुत से जो लोवर आर्गनीजम हैं, वो इसी विधी से reproduction करते हैं, यह reproduction fast करने की तर्कीव है, तेज reproduction कर सकते है इस विधी से, तो इसमें करते हैं कि यह sexual में uniparental है, तो इसमें करते हैं कि यह कहीं parental हैगा, चाहे मेल होगा, चाहे फिमेल होगा reproduction करेगा, आप इन नंबर को बढ़ा लेगा, कैसे करते हैं, कई device से sexual reproduction की, आया देखिए इसमें जो प्रोजनी आती है, जो प्रोजनी जो उन genetically, genetically similar होती है, यह देखने पर genetically और morphologically दोनों जो उनके प्रोजनी आएगी एदम parent जैसे होगी, उसको clone कहा जाता, सुने होगे बहुत आप, clone, यह sexual reproduction से जो भी प्रोजनी आती है, वो अशब उसकी एकदम parent की clone होती है, अब clone क्या है, जैसे आप आलू बहुते हो, तो आलू से आलू के स्टेम से बहुते हो, यह clone होता है, clone का मतलब उसमें gentic makeup, एकदम वही होगा जो parent का होगा, यह character कोई mixing नहीं होते है, तो ऐसे reproduction को यह sexual reproduction करते हैं, जो uniparental होगा, और जिसमी प्रोजनी जो होगी, वह morphologically gentically parent के हूँ बहु एकदम कापी होगी, आया तेज reproduction करने का यह जो lower organism है, यह प्रोटो जोगा है, पोरी, फेरा, इसलेंट, रेटा, आइशे, कुछ plants है, lower plants, यह reproduction, यह sexual करते हैं, तो इसमें बहुत condition की ज़रुवत नहीं है, यह आसान तरीके से, फास तरीके से, अपने जाट को maintain को organism करता है, भी बताते हैं कि इनकी बिनियों से कैसे करते ह हैं, account करते हैं, तो देखा जाएं, दूसरा account है, sexual reproduction, परचय उसका भी हो जाएं, एक एकि इस्टेप आज पढ़ेंगे, sexual reproduction, फ़रे आपको परचय कराएं, sexual reproduction में क्या होता है, sexual reproduction, यह dual parental reproduction है, दो parent इसमें होंगे, dual parental reproduction है, इसमें दो पारेंट होंगे, एक मेल होगा और एक फिमेल होगा, दोनों सेम स्पेसिरीज के होगे, दोनों की स्पेसिरीज एक होगी, मेल और फिमेल, दोनों होगे तो रिपोड़क्शन होगा, दोनों सेक्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च sexually mature होंगे तब हो पाएगा, यह reproduction तभी पॉस्बूल है जब दोनों sexually mature होंगे, तीसरी condition क्या इसमें है, इसमें गयमित बनते हैं, गयमित, male से male गयमित बनता है, female से female गयमिती बनता है, fusion आप गयमित होते हैं, तो फिर क्या बनता है, जाईगोट बनता है, और देखे दो गयमित बनेंगे, एक male गयमित, male गयमित, कि अज देखे के निमीट क्हल रहें और है कि यह बहुत है नभ देखे, दिस रेंके फिमेल गयमिध होता торों आप fertilizerization बोलते हो, fusion आप male and female गर्मित, जब यह मिलेंगे तो fertilizerization होगा, fusion से तब जाई गोड बनेंगे, जाई गोड, यह क्या होगा, fusion होगा, I.C. reproduction को हम कहें के sexual reproduction, जो प्रोजनी आएगी, वो शेम, gentic makeup उसका same नहीं होगा, mixing आप character होते हैं, दो parental character, mother और father दोनों के character mix होते हैं, मिक्स होकर के तब reproduction होता है, तो इससे जाइगोज बनते हैं, जाइगोज जो बनता है उसकी same copy नहीं होता, बल्कि इसमें प्रजनी अप्ग्रेट और अपडेट होके आती है, तो advanced animal में तरीका यही reproduction का है, जो sexual है, तो हम परते हैं पहले asexual reproduction, asexual reproduction inorganism, दोनों को बताएंगे आपको, sexual भी बताएंगे, animal में कैसे, plant में, लेकिन पहले परते हैं हम asexual reproduction, तो asexual के काउन से तरीके हैं, types of asexual reproduction, asexual reproduction, अब इसमें देखिए आप कैसे करेंगे asexual reproduction को, इसे करने का तरीका क्या isexual reproduction, इसमें कई तरह के organism कई devices अपनाते हैं, जिसे कुछ organism अइशे हैं, इसमें करते हैं, कि fission करते हैं, fission, तो कि हिंदिन को बिखंदन करते हैं, तूटना, अब लोर organism में होता ही है, अब यह कुछ लोग binary fusion करते हैं, कुछ लोग multiple fusion करते हैं, जैसे देखे, दो fusion होता, binary fusion, binary fusion, और दूसरा होता, multiple fusion, multiple fusion, तो दोनों तरीके हैं, fusion है, एक आरगनीम, जैसे amoeba है, paramecium है, या कोई lower आरगनीम है, उनने क्या करते हैं, दो भागो में डिवाइड हो जाते हैं, यह उनी आरगनीम, paramecium है, चाहिए उगलीना है, amoeba है, दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, तो एक कहें कि बाइनरी फीजन, बाइड मींस होता, दो, दो भागो में डिवाइड हो जाएगा, अब दो भागो में डिवाइड कैसे होगा, कुछ लोग transverse binary fusion करते हैं, कुछ लोग longitudinal binary fusion करते हैं, जैसे paramecium, paramecium है transverse binary fusion करता है, transverse binary fusion, Binary fusion करता है. Transverse Binary fusion करता है कौन? Paramecium. यह Paramecium है Transverse Binary fusion करता है. वहीं यूगलीना है यह भी Binary fusion करता है. लेकिन यह Longitudinal Binary fusion करता है. Longitudinal Binary fusion करता है. इस वकार से दो तरह के Binary fusion हो गए यह से यूगलीना. यूगलीना क्या है? Paramecium करता है? यूगलीना कौन करता है? Transverse Binary fusion. यूगलीना है. यह भी Unicellular है. आप यूगलीना को जानते हो. यूगलीना is the connecting link between animal and plant. तो अंए दो करेक्टर होते हैаемся एनिमल के प्नेक्टिंग लिंक भी है. इस वने पार विस च graduate. यूग.. पास यूब है यूगलीना इनिमल के प्रांड करेक्ट के साफशि के बहा है. यूद्यना इनिमल के बिदेंगनेना है। यूपलांडिक प्रांडिक के बिदेंगनेた। क्लोरपलास्ट भी होता है, सन लाइट होने पर फोटो सिंथेसिस भी कर लेता है, जब कि इन्मल फोटो सिंथेसिस नहीं करते हैं, तो इसले इसमें इन्मल प्लांट के बीच की करी मानते हैं, कि रगता है इन्मल प्लांट है, इसा ही डिवाइड होके दो गुरुप में गए ह तो देखिए यह पारामीशियम जो बाइनरी फीजन करता है, यह लांगी चुजन फीजन करता है, दोनों एक से दो होना फीजन है, तो बाइनरी फीजन, आगर बहुत कर जाएं, बोलते हैं उसको, देखों मुल्टिपुल फीजन, जैसे इसी प्रोटोजोगा में देखिए आ आपका, प्लाइनरिया, यह मुल्टिपुल फीजन करता है, बहुत भागों में डिवाइज हो जाएगा, जितने टुकरे में डिवाइज होगा, उतना बना लेगा, इसको कहते हैं मुल्टिपुल फीजन, यह आसान तरीका यूनी परेंटल है, आसान तरीका है रिपोड़क इसे प्रोसेस चलता रहता है, तो इस प्रकाल से इनकी पूछा जाता है, क्या इनकी नेचुरल देथ होती है, तो नेचुरल देथ नहीं, देथ तो होती है, कोई मारतल नहीं यहाँ है, सबको एक बार जो जन्म लिया, मरना है, लेकिन नेचुरल देथ है, सवाल पूईता पहले जन्म लेना, बुरह होना, एक लाइप स्पांज जीने के बाद खतम होना। तो इसे ही जमान हो जाता फिर, जह हो इसमें अच्छोर होगा, फिर दिवाईड होके दो हो गया, तो हो गया तो फिर यंग हो गया। इस लिए इसमें नलाची डठ नहीं होती है, बाकिज़र तो सम्मेह होनी है कोई मार्छल नहीं है इसमें प्रॉस ऋप्रावसे स्प्रोश ने दिया रिपर्डॉक्शन का की मैंटेन करो इसमें कारो ही। चले दूसरा देखते हैं, sexual reproduction, एक तो हो गया binary fusion, दूसरा हो गया, देख हो गया fusion, एक तरीके से आपने देखा, कि reproduction by fusion, देखे, कुछ और गनिम क्या करते हैं, कि ispore formation करते हैं, ispore formation, ispore formation, क्या करते हैं, ispore formation, unfavorable condition, सबके life में एक unfavorable condition आते रहते हैं, uncool पर, cool पर स्थितियां, तो एक unfavorable condition में ispore formation एक अच्छा तरीका है, जो lowest organism है, micro organism है, वो ispore बना लेते हैं, पहले क्या करते हैं, कि पहले यह अपने nucleus को divide कर लेते हैं, अब बहुत से amitotically, amitotic division करके, many nucleus मना लेते हैं, फिर चाहँ तरफ से cytoplasm में कथा हो जाता है, और फिर उसमें cyst मना लेते हैं, चाहँ तरफ से covering, आई एक बार जो है कथा हैं, परे रहते हैं, उसी में unfavorable condition को काचते हैं उसी तरीके से, अब फिर जब यह बर्स्ट करता है, अब इस निकल के बाहर नए अधिनीम को reproduce करते हैं, तो इस प्रकाल से इसको क्या करते हैं, इस पोल फार्मेशन, जो बहुत इक जिवर्णिया, जियांपूल आपके हैं, पलाजमोडियम, प्रोटोजोवा है, पलाजमोडियम जिसको आप जान रहे हो, पलाजमोडियम को होताँ पारिसि PRESॉट्टोचया परिषिक प्रोटोजोमा है यंद रिपोदक्षनेसर थे करता है बजी फार्स्किली फ्राइस्ट्रीप्रेस्टन कर लेता है और रिपोदक्षन करके बहुत से आग्ञिन बनाता है यह आपके यह जो मलेडिया विमारी होति है इसी से होति है इसकी चार species है, पलाजमोडियम वाईवैकस है, पलाजमोडियम फैलसी पेरम है, पलाजमोडियम ओवैल है, और पलाजमोडियम मलेरी है, चारो species है इनकी, है तो जीनस सबका सेम है, पलाजमोडियम मलेडिया करते हैं, तो या अभी this four facingation के जरी रिप्रोडक्षन करता है बहुत फास्टली कर लेता है और यह डाइजेंटिक लाइफ साइकल है मच्छर मस्क्यूटो से और हम में त्रांस पर होता रहता है तो इस प्रकार से यह बाइस्पोर फार्मेशन का एक तरीका है, यह से रिपोड़क्शन होते हैं, बहुत तेज रिपोड़क्शन चलने का यह भी तरीका है, किसी किसी में ऐसे रिपोड़क्शन हो जाते हैं, बाइस्पोर फार्मेशन, दूसरा यह सेक्शूर रिपोड़क्शन का तरीका आपको तिस्रा पताएं, तिस्रास से शेट्र। क्या है? Regeneration। Regeneration, Regeneration. कुछsecond organism के cell में कैप्षथी है कि पूरी बॉडि बना सकते हैं, उसको라고í Potency कहते हैं, Totipotency, तो उसको कहते हैन् totipotency, एक नाम सुनूंंकों को बहुत पूचा जाता है, Totipotency 30 potency ability of any cell which can produce whole organism complete organism there are some cell have capacity to produce same organism all the cell and tissue organ may be made by that particular cell all cell have same behavior कुछ चल ऐसी होते हैं कि जिनके पास अपनी पूरे organism और organ को बनाने की capacity रखते हैं उनको 30 potency कहा जाता है तो कुछ आरगनिम जिसे रिजनरेशन प्लैनेरिया, प्लैनेरिया के हर cell में एक प्लैनेरिया बनाने की capacity होती है तो कुछ लोगों रिजनरेशन एक तरीका है जिससे करते क्या हैं कि ये sexual reproduction कर लेते हैं रिजनरेशन से, इनको जिकने टुकले काड देंगे आप, उतने जो है आरगनिम बन जाते हैं तो एक तरीका ये भी है, ये sexual reproduction का की आप जो है, इससे बना सकते हैं बहुत से आरगनिम बन सकते हैं किसी-किसी में इस पोर बनते हैं जू इस पोर फार्मेशन जू इस पोर फार्मेशन इस पोर से बनते हैं इनको unfavorable condition में इस पोर बना लेते हैं और इस पोर बना करके algae वगरे में फंजाई वगरे में आईसे reproduction होते हैं इस sexual reproduction कुछ फंजगस में कुनीडिया से होते हैं कुनीडिया फार्मेशन कुनीडिया क्या होते हैं कुछ पोर बना ने फूंजगस की कुम देखागया फंजगस में इस तरह के reproduction होते हैं क्योंकि इसमें कुनीडिया बनते हैं फंजगस क्या हैं पायरासिटीग पलांत हैं और यह जो स्इप्रोफिटिक आर पालासिटीग होते हैं तो इन में क्या होता कि कोनीडिया बनते हैं, कोनीडियों फोर पर कोनीडिया बनते हैं, जैसे मालेस का हाइफा है, इस पर कोनीडिया ऐसे बनने लगते हैं, इसको करते हैं कोनीडिया, कोनीडिया, या कोनीडिया सेपरेट होकर कि नए आगिनिन को जन देते हैं, यह यूनी प कुछ लोगों में देखिए, sexual reproduction होता है by budding, bud बनते हैं, कलिकाई, by budding, अगला reproduction का तरीका है by budding, by budding, bud formation होता है, कुछ ऐसे आगरीम है, जिनमें bud बनते हैं, bud एक मुकूल है, कलिकाई इसको बोलो आप, जिसे इस्ट है, इस्ट जेखिए, फंगस है, इसमें ऐसे bud बन जाएग इसे, हई इस्ट है, सैक्रोमाईसीज, इस्ट, इहां लिख देते हैं, इस्ट, इसका नाम सैक्रोमाईसीज, इसमें रिखिए बड है, यह बड अलग होकर के नए इस्ट को जन्म देती है, तो इस पकार से sexual reproduction का एक तरीका, और आसान तरीका by budding, जिसे आपके हाइडरा है, ह इसान था था है, हाइडरा में भी budding दौकर र होता है, ह Spaß ऐसेymet Haistma, इसके रिखिए यह बड है गीुषिह अर देखिए तरीके इसके अश्ट ऑबड फार्त में एक तरीका है, वेजिटेटिव बड हैश्ट एक तरीका है, वेजिटेटिव बड है, गोप्योपजेश्ट यह भी एक तरीका है जिसे reproduction होते हैं, तो vegetative reproduction उसके stem से, root से, leaf से reproduction कराते हैं, जिसे देखें अभी आप, कुछ plant ऐसे हैं जिनके root से reproduction हो जाते हैं, जिसे आपको बताएं हम, आपको sweet potato, sweet potato, sweet potato के root से आप reproduction करा नया plant बना सकते हो, इसके root से reproduction होता है, कुछ plant के stem से होते हैं, जैसे आप देखें, potato का tuber, potato है, उसको stem को tuber बोलते हैं, tuber, इसके stem से हो जाता है, यह stem है, stem से reproduction हो जाता है, कुछ में ऐसे plant हैं, जैसे leaf से हो जाते हैं, जैसे बरायो खाइलम आजूबा, गुरायो फिलम आजूबा है, इसके लीफ से रिपोड़क्शन हो जाता है, तो देखे रिपोड़क्शन का ये वेटिटिव प्रोप्रोगेशन सब हैं, इन तरीके से भी रिपोड़क्शन होते रहते हैं, तो बहुत से प्लांट ऐसे रिपोड़क्शन करते हैं, तो अगली वीडियो में हम देंगे, tissue culture एक मेठर, बताएंगे कैसे करते हैं, tissue culture, एक आसान एक तरीका, scientific एक device हम बताएं, बताएंगे आपको, artificial minor है, इससे tissue culture करते हैं, एक और आता, micropropagation, micropropagation, इससे भी हम reproduction plant में करा रहे हैं, तो इस प्रकार से यह सब asexual devices हैं, यह sexual devices हों से इतने भी reproduction होते हैं, उनकी प्वजनी एदम clone होती हैं, हूँ बहु clone आएंगी, gentrically और morphologically clone होती हैं, इतनी तरीके आपको दिये, सब आपको asexual reproduction के तरीके हैं, आसानी से asexual reproduction कर देता है, आपको जैसे कि आप कुछ मजबूरीयों के वज़र से, कुछ दिक्कत के वज़र से हम वीडियो बना नहीं पा रहे थे, मजबूरी थे नहीं, आपनों का प्यार मुझे फिर एक्साइट किया बनाने के लिए, तो हम बना रहे हैं, अगर आप थोड़ा सा मुझे कमेंट में बताएंगे, क्या आप जानना चाहते हो और कैसा लग रहा है, क्या इसमें और अच्छी चीज़ें आपको चाहिए, कितना एडवान्स चाहिए, वह ऐसा हमको आप बताते रहेंगे, तो हम इसमें अगली वीडियो में आपको चुहन फिर अक्सर हम वीडियो आपको देते रहेंगे, तो फिर हमने चैनल फिर आपको आपके प्रेम को देखते हुए सुनू कर दिया है, और बच्छों के बहुत कमेंट आ रहे थे, इसलिए कि पर आप इनको जो चैनल को अपगेट कराएंगे और जैसे चाहेंगे, जैसा चाहेंगे वीडियो मिलते रहेंगे, आप लोगों को बहुत बहुत धन्दवाद, चैनल को सब्सक्राइब कर देंए और थोड़ा सा हमारे चैनल को अपगेट कराएंगे, जो चाहेंगे, वो हम आपको देते रहेंगे, धन्यवाद,